नमस्कार दोस्तों, रोहित है। आज हम लोग कट ऑफ प्रेडिक्शन पर बात करेंगे। आप लोगों का लगातार डिमांड था और बार बार हम लोग पोल क्रिएट कर रहे थे। तो कट ऑफ क्या होगा, पहले हम लोग बताना चाहते हैं कि जो हम लोगों ने आंसर की दिया और जो बीपीएससी ने आंसर की दिया उसमें क्या अंतर है। दोस्तों बीपीएससी तो कुछ आंसर की चेंज करेगा, जैसे जी ट्वेंटी वाला चेंज करेगा, सात निश्चय वाला चेंज करेगा। इसलिए हम बोल रहे हैं कि जी ट्वेंटी वाला चेंज करेगा क्योंकि जब क्वेश्चन सेट किया जाता है उसी समय जो क्वेश्चन सेटर होता है उसे आप आंसर मांगते हैं। पहले भी ऐसा हो चुका है एग्जाम्स में कि आरबीआई गवर्नर के बारे में पूछा, जब क्वेश्चन सेट हुआ तो एक्स आदमी गवर्नर थे, बाद में जब बच्चा एग्जाम दे रहा था तो वाई आदमी गवर्नर हो गए, तो उसको चेंज करके उन्होंने वाई कर दिया था। आंसर चेंज होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, पर प्रॉब्लम यहां पर हम लोगों का कितना गलत हुआ, दो से तीन क्वेश्चन हम लोगों का गलत हुआ है जो ऑफिशियल आंसर की है, आप उसको जाकर चेक कर सकते हैं। जैसे सीबेक इफेक्ट वाला में हमने कहा था कि डिसिमिलर एलिमेंट पे ऐसा होता है, ये भी हो सकता है, वो भी हो सकता है। तो हम लोग का जो जायज़ था हम लोगों ने कहा, दो से तीन गलत हुए। हम लोग पहले भी कह रहे थे कि we will be close to the official answer key, पर बाकी से हम लोग का आंसर की अच्छा है, इसमें हमें कहने में कोई दिक्कत भी नहीं है और ऑफिशियल आंसर की के बराबर तो हम लोग हो ही नहीं सकते, कोई भी नहीं हो सकता। अब देखिए कट ऑफ कितना होगा दोस्त। पहला बात तो यह है कि जिससे आप पूछो उसका नंबर आ रहा है एक सौ दस प्लस, या तो ये नंबर बहुत ज़्यादा एग्जैजरेशन है या फिर लोग इतना नंबर लेके आ रहे हैं, पर थोड़ा सा उसमें प्रॉब्लम आ रहा है दोस्त। प्रॉब्लम इन द सेंस आ रहा है कि जो दोस्त यार हम लोग को दे रहे हैं, जैसे पिछली बार हम तीन चार कैंडिडेट को जानते हैं जो यूपीएससी का मेंस लिखे हैं, पहले इसके पहले उन्होंने इंटरव्यू दिया है, इस बार यूपीएससी का मेंस दिए हैं, तो आप बोलेंगे कि वो यूपीएससी की तैयारी कर रहे होंगे इसलिए उनका कम नंबर आ रहा है, तो उन लोगों का नंबर एक सौ दो के आसपास आ रहा है, एक सौ दो से एक सौ चार के आसपास नंबर आ रहा है। पर प्रॉब्लम यह है कि जब आप एक बार यूपीएससी की तैयारी कर लेते हैं या स्टेट पीसीएस की तैयारी कर लेते हैं, जब दो साल तीन साल दे देते हैं, तो आपका नॉलेज का जो डेप्थ होता है, विड्थ होता है, वो फिक्स हो जाता है, आप उसके लेवल पर हर एग्जाम निकाल लेते हैं। पर यह जो क्राउड है एक सौ दस प्लस क्यों कह रहा है, मुझे लगता है कि पचास प्रतिशत लोग तो अपना नंबर सही बता रहे हैं, पर पचास प्रतिशत लोग थोड़ा सा एग्जैजरेट कर रहे हैं। एग्जैजरेट इन द सेंस क्या कर रहे हैं, ऑफिशियल आंसर की जो बीपीएससी ने जारी किया उसके हिसाब से मानते हैं कि उनका एक सौ दो नंबर आ रहा है, सॉरी उनका एक सौ दो नंबर आ रहा है, सॉरी। तो वो क्या कर रहे हैं कि जी ट्वेंटी को वो जो माने हैं वो अपना सही मान ले रहे हैं, सात निश्चय वाले को सही मान रहे मान ले रहे हैं, और जो दो तीन क्वेश्चन डाउटफुल हैं उसको वो सही मान ले रहे हैं और इसमें अपना नंबर वो जोड़ दे रहे हैं, तीन नंबर या चार नंबर। तो इससे क्या हो रहा है कि एक सौ दो तो उनका ऑफिशियल आंसर की से आ रहा है, पर जो उन्हें लग रहा है कि आंसर सही करेगा बीपीएससी, उस नंबर को जोड़ के वो अपना नंबर आपको बता दे रहे हैं कि एक सौ सात आ रहा है, एक सौ आठ आ रहा है। पर सच्चाई इससे दूर है दोस्त। ऑफिशियल मतलब ऑफिशियल होता है, क्योंकि जब वो बाद में चेंज करेगा तो मानते हैं कि वो चार क्वेश्चन चेंज करेगा तो दो आपका सही होगा और दो आपका गलत भी हो जाएगा, और जो स्कोर रहेगा उतना ही रह जाएगा, बहुत होगा तो एक या दो नंबर से वृद्धि होता है, इस तरह से वृद्धि नहीं होता है। तो हम लोगों को ये मानना है कि जो लोग नंबर ज़्यादा बता रहे हैं, थोड़ा सा जो उनको डाउटफुल क्वेश्चन है उसको जोड़ दे रहे हैं और फिर नंबर बता रहे हैं। भगवान करे कि ये आकलन गलत हो। हम जो कट ऑफ आपको देने वाले हैं हमें को आपको खुश नहीं करना है ना, हमें आपको खुश नहीं करना है, क्योंकि हम लोग को ना कोई कैप्सूल बेचे हैं, क्योंकि हम लोग एक रुपया ना का एक रुपया का ना कैप्सूल बेचे हैं ना कोर्स बेचे हैं, और हम लोगों का क्या क्वेश्चन टकराया है वो हम लोग वीडियो लेकर आ रहे हैं और हमें पूरा अधिकार है लेकर आने का। कुछ लोग कहेंगे कि मार्केटिंग आप करते हैं, तो बिल्कुल ऐसा मार्केटिंग होना चाहिए कि हमने जो आपको पढ़ाया, हमने आपसे एक रुपया लेकर तो आपको पढ़ाया नहीं है, तो इस तरह की बात होनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि हमें कैप्सूल बेचना नहीं है, मेंस का कोर्स आपसे खरीदवाना नहीं, तो हम लोग बहुत सच्चाई से एकदम करीब रहेंगे। देखिए ये नंबर एग्जैजरेट तो लोग कर रहे हैं, क्योंकि पेपर इतना भी आसान नहीं था जितना ये लोग हलवा बता रहे हैं पेपर को। आप एग्जाम में बैठ के उस पेपर को अटेम्प्ट करना, देखिए ऐसा भी नहीं कि लोग 110 प्लस नहीं लेके आ रहे हैं, बिल्कुल लेके आ रहे हैं, 20% कैंडिडेट लेकर आएंगे। ये भी नहीं है कि 120 प्लस कैंडिडेट नहीं लेके आ रहे हैं, बिल्कुल लेके आ रहे हैं, 10% कैंडिडेट लेकर आएंगे। ऐसा भी नहीं कि 125 प्लस कैंडिडेट नहीं लेके आ रहे हैं, बिल्कुल लेके आ रहे हैं, 5% कैंडिडेट लाएंगे। But it is not this lot who will decide the cut off, not at all. तो क्या कट ऑफ होगा? एंड इस बार अगर सीट देखेंगे तो 802 सीट के आसपास है, तो इसका मतलब 10,000 से 10,500 बच्चों को उनको सिलेक्शन लेना है। तो कट ऑफ ये कैंडिडेट नहीं डिसाइड करने वाले हैं। तो हम लोग का जो कट ऑफ है वो हम आपको हायर साइड में बता रहे हैं। जो जनरल मेल का जो कट ऑफ होने वाला है, जो जनरल मेल का कट ऑफ होने वाला है वो कट ऑफ होने वाला है 104 नंबर से 106 नंबर। अगर आपका 104 से 106 इस ऑफिशियल की से आ रहा है, अगर आप 104 से 106 इस ऑफिशियल की से ला रहे हैं, आप मेंस की तैयारी करिए। अगर फिर जनरल फीमेल का आप कट ऑफ पूछेंगे कि कितना हो रहा है, तो अगर जनरल फीमेल में आप संतानवे नंबर से निन्यानवे नंबर के बीच में आप कट ऑफ ला रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो रहा है। आप उसी के हिसाब से अपना और सब कैटेगरी का नंबर कम कर लीजिए और तैयारी करिए। मेरा दो तीन सलाह रहेगा, जिसके नंबर कम आ रहे हैं आपके लिए मेरा एक साफ कहना है कि BPSC Concept Wallah हम लोग विनर के साथ कभी खड़ा होना भी पसंद नहीं करते, जो सिलेक्शन जिनका हो जाएगा, क्योंकि ना हम लोगों को सम्मान का मोह है ना अपमान का भय है। सीना ठोक कर हम लोग चैनल स्टार्ट करते हैं और we are not answerable to anybody because we have not taken a single pie from anybody and we don't aspire to take it as of now. तो हम लोगों का कुछ कहना यह है कि हम दो लॉट हैं हमारे पास, लिमिटेड रिसोर्स हैं, तो दो लॉट हैं हमारे पास। एक लॉट मेंस वाला कैंडिडेट है, तो मेंस वाला कैंडिडेट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम लोग उनका फाइनल सिलेक्शन कराना चाहते हैं। पर एक वो कैंडिडेट है जो 68 की तैयारी करे, करेगा। याद रखिए, हम लोग आपके साथ ज़्यादा मजबूती के साथ खड़े हैं, आप पर हम लोग ज़्यादा काम करेंगे इन लोगों के बजाय, क्योंकि हमारे प्रायोरिटी आप हैं। जो संघर्ष कर रहा है उसके साथ हम लोग खड़े रहेंगे, उसके साथ मिलेंगे। हिम्मत मत हारिएगा। कुछ दिन का बात है, 8 जनवरी को शायद या 9 जनवरी को एग्जाम होना है, उसके साथ हम लोग फिर से लड़ेंगे, फिर से लड़ेंगे और फिर से जीतेंगे। साथी, इन चीज़ को ध्यान रखना है। अब करना क्या है आपको? करना दोस्त ये है कि अभी एक महीना आपका मानते हैं कि ये बॉर्डर लाइन के केस है, सबसे ज़्यादा परेशान बॉर्डर लाइन कैटेगरी है। अगर आप बॉर्डर लाइन के केस पर हैं, अगर आप 103 नंबर या 102 नंबर या 101 प्लस नंबर लेकर आ रहे हैं, मेरा आपसे निवेदन है कि एक महीना चुपचाप कुछ भी मत पढ़िए, अपने ऑप्शनल को दीजिए। अगर आपका नंबर 100 के कम है, देखो दोस्त 100 के कम कट ऑफ नहीं जाएगा, है ना। अगर आप ये सोच रहे हैं कि संतानवे चल जाए, अंठानवे चल जाए, तो उतना कम कट ऑफ नहीं जाने वाला है। कट ऑफ जो बता रहे हैं इसी के अराउंड होवर करेगा, पर ये हायर साइड है। अगर कट ऑफ 102, 103 भी चला जाता है ना, तो कोई ताजुब की बात नहीं है। ये 104 से 106 हम थोड़ा सा एग्जैजरेट हम अपने स्टैंड से करके बता रहे हैं, क्योंकि लोग ऐसा डेटा दे रहे हैं जो हम लोगों ने एल्गोरिदम से कैलकुलेट किया है, उस एल्गोरिदम ये कह रहा है और ये थोड़ा सा दिख भी रहा है, पर अगर 102, 103 चला जाए तो कोई गुरेज नहीं है। 101, 102 चला जाए बिल्कुल जा सकता है, पर ज़्यादा सूटेबल ये है जो BPSC Concept Wallah का स्टैंड है वो ये है। गलत भी हो सकता है, कोई ऑफिशियल नहीं है दोस्त, तो गलत होने का चांस है क्योंकि आयोग ही सही है। हम लोग के पास लिमिटेड सैंपल साइज, सैंपल साइज होता है, उसी के हिसाब से हम लोग कैलकुलेट करते हैं। मेरे दोस्त, एक महीना अगर मानते हैं कि आपका हो रहा है या नहीं हो रहा है, आप ऑप्शनल को दीजिए, क्योंकि this is all about the game of the optional. अगर ऑप्शनल पे आपका कमांड है, आपका सिलेक्शन होगा। अगर अड़सठवीं भी देना है तो ऑप्शनल तो आज न कल आपको पढ़ना ही पढ़ना है, आप उससे कहाँ से भाग सकते हैं, ऐच्छिक विषय है। और ये ऑप्शनल वो विषय है जिसको आपने चुना है, वो आपकी मोहब्बत है, आपकी चाहत है, आपकी तमन्ना है, जिसमें आपको इंटरेस्ट है। एक महीना ऑप्शनल को दीजिए। It is immaterial whether you are going to write the mains in sixty seventh और sixty eighth. My simple submission is give 1 month to the optional, even if you have to write the 68 prelims. इसको करना इसलिए जरूरी है कि एक बार ऑप्शनल अगर आप एक महीना अपने आप को साध लिए, ऑप्शनल कर लिए, तो आपका सिलेक्शन अड़सठवीं में भी होगा, सड़सठवीं में भी होगा। इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाना चाहिए और नहीं जाएगा, है ना। बहुत बहुत धन्यवाद। साइनिंग ऑफ। परेशान मत रहिएगा, जिसका भी सिलेक्शन नहीं हो रहा है, बहुत जल्द हम लोग आपके लिए कुछ कर कर लेकर आने वाले हैं। जैसे दशहरा ख़त्म होता है आपके लिए लेकर आने वाले हैं। प्रायोरिटी पे हमेशा आप रहेंगे, ये हमारे प्रायोरिटी पर सेकंड, सेकंड में जाएंगे, इंटरव्यू वाले थर्ड पर जाएंगे, हमारे प्रायोरिटी पर आप पहले रहेंगे। इसमें कोई भी हमें कहने में और एक्सेप्ट करने में कोई गुरेज नहीं है। Signing off, Rohit.